सार्थी कहता है कि वह अंगूठी को अपने पास घर पे नहीं रखेगा वह ऐसी जगह रखेगा जहां पर कोई भी नहीं पहुँच पाएगा फिर वह दूर एक ऐसी जगह चाता है जो सहर से दूर होता है एक बीरान जगह पर जहां पर एक खंडर होता है उसी में वह अपने स तोड़ करके वहां पर आ जाता है जो सिल्वेस्टर का होता है सिल्वेस्टर यह सब अपने टैप में देख रहा होता है तभी उसकी मा की कॉल आ जाती है और फिर वह टैप को छोड़ करके अपनी मा के फोन को रिसीब करने चला जाता है और फिर उसके दोनों असिस्टेंट फ जो बॉक्स होता है वह उसके सामने आ जाता है और फिर जब सिल्वेस्टर आता है तो उसको वह बॉक्स दिखाई पड़ता है और जब उसको खोल करके देखता है तो उसमें रॉयल वेडिंग रिंग होती है और वह उसको ले लेता है फिर वहां की सारी कीमती चीजों को रोब लगा देता है जिससे बहुत बड़ा धमाका होता है और इस धमाके को सार्थी भी सुनता है और प्रिंसेस भी देखती है और सुनती है और वह सार्थी को फिर से उस खंधार में अंदर जाते हुए देख लेती है जब सार्थी अंदर पहुंचता है तो देखता है कि लिविंग वर्ड वालों का काम है फिर वह खुद लिविंग वर्ड में जा करके रिंग को लाने की बात कहता है तब उसके साथ उसका भाई भी चलने के लिए कहता है और फिर उसका भाई भी उसके साथ हो लेता है फिर वो लोग उसी सुरंग से होते हुए लिविंग वर्ड म पहुँच जाते हैं उनके साथ उनका क्रोक भी जाता है